संसद की कार्रवाई के दौरान सांसदों के निलंबन ने नई बहस को जन्म दे दिया है। एक तरफ कहा जा रहा है कि इन सांसदों का व्यवहार संसदीय गरिमा के अनुकूल नहीं था, इसीलिए उन पर गाज गिरी। तो वहीं विपक्ष का कहना है कि इन सांसदों पर गैर जरूरी रूप से कड़ी कार्रवाई की गई है। वहीं अब दूसरी तरफ सांसदों ने सरकार पर और गंभीर आरोप लगाए हैं।
bjp के सांसद सड़क से लेकर संसद तक हंगामा करें तो कोई कार्रवाई नहीं होगी। सत्तारूढ़ पक्ष के नेता लोकसभा से लेकर उच्च सदन में हल्ला मचाएँ तो कोई उंगली नहीं उठेगी। लेकिन जैसे ही विपक्ष के सुर निकले, वैसे ही उन्हें सदन से बाहर कर दिया जाता है। इस बार मानसून सत्र में भी कई विपक्षी सांसदों को निलंबित कर दिया गया है। इस दौरान विपक्षी दलों ने आरोप लगाया कि सरकार ने कई ऐसी सुविधाएँ वापस ले ली हैं जो संसद परिसर में धरना दे रहे निलंबित सांसदों को मुहैया कराई गई थी। दरअसल निलंबित सदस्यों ने बुधवार को अपना 50 घंटे का धरना शुरू किया था, जो शुक्रवार तक जारी रहा। इस दौरान संसदीय सचिवालय ने उनके लिए दो एंबुलेंस, चिकित्सक और दो ड्राइवर और दो अन्य कर्मचारी की सुविधा उपलब्ध कराई थी, लेकिन बाद में उसे वापस ले लिया गया। इन आरोप से साफ है कि मोदी सरकार विपक्ष पर किस कदर सख्त है। वहीं दूसरी तरफ आंकड़े भी बताते हैं कि सरकार ने विपक्ष की आवाज को दबाने की कोशिश की है। एक रिपोर्ट के मुताबिक 2014 में एनडीए की सत्ता के आने के बाद सांसदों के निलंबन में 170 फीसदी का इजाफा हुआ है। इस रिपोर्ट में ये भी बताया गया कि 2006 के मानसून सत्र और फरवरी 2014 के बीच करीब इक्यावन सांसदों को दोनों सदनों से सस्पेंड किया गया। वहीं अगस्त 2015 से अब तक ये आंकड़ा बढ़कर एक सौ उनतालीस सांसदों तक पहुँच गया है। इस मामले ने तूल तब पकड़ लिया जब मंगलवार को राज्यसभा के 19 विपक्षी सांसदों को शेष हफ्ते के लिए निलंबित कर दिया गया, जिसे लेकर अब भी हंगामा बरपा हुआ है। ये आंकड़े साफ बता रहे हैं कि विपक्ष पर जबरदस्त कार्रवाई की जा रही है। अब सवाल उठता है कि क्या विरोधियों पर सख्त हो रही है NDA Sarkar? dblive की रिपोर्ट।